नमस्कार, मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। आज हम स्वर्णमाक्षिक भस्म के बारे में बात करेंगे। अगर आप एक प्रैक्टिशनर हैं तो निश्चित रूप से आप अपने प्रैक्टिस में स्वर्णमाक्षिक भस्म का प्रयोग करते होंगे। इस वीडियो में हम अपना कुछ प्रैक्टिकली जो अनुभव है वो शेयर करने वाले हैं। क्योंकि यह कल्प बहुत ही फेवरेट है मेरा, और फेवरेट होने का कारण है, जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि स्वर्णमाक्षिक भस्म लौह का सौम्य कल्प है। लोहे में जो कठोरता का गुण होता है, उष्णता का गुण होता है, तीव्रता का गुण होता है, वह इस भस्म में नहीं होता है। इसलिए इस भस्म को हम कमजोर, सुकुमार, नाजुक स्त्री पुरुष तथा बच्चों के लिए तो ये बहुत ही फेवरेट है। सभी में हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। और खास करके लौह कल्प देने के बाद देखा जाता है कि बहुत लोगों को कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत हो जाती है, लेकिन यह कल्प भले ही यह स्तंभक नेचर का है, फिर भी इसमें कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम नहीं। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं गुणधर्म के बारे में। अगर किसी कल्प का गुणधर्म अगर पता है तो हम युक्तिपूर्ण उसको बहुत सारी बीमारियों में प्रयोग कर सकते हैं। तो आइए हम इसका पहले गुणधर्म जानेंगे। अगर रस की बात करें तो यह तिक्त रस का होता है। वीर्य की बात करें तो यह शीत वीर्य का होता है। विपाक की बात करें तो यह मधुर विपाकी होता है। और यह पित्त शामक होता है, रक्त का प्रसादक होता है, मतलब अच्छे क्वालिटी का रक्त बनाता है, हीमोग्लोबिन अच्छे क्वालिटी का बनाता है। और योगवाही होता है। योगवाही का मतलब हुआ कि जैसे सैटेलाइट को हम प्रक्षेपित करते हैं तो उसके लिए प्रक्षेपण यान होता है, सैटेलाइट को ले जा करके उसको कक्षा में बैठाता है। तो ठीक उसी तरह हमको कोई भी मेडिसिन दे रहे हैं तो वो टारगेट सेल तक पहुंचने के लिए आ, किसी खास मेडिसिन का हेल्प लेना, मेडिसिन में ये गुण होता है, उसी को हम योगवाही बोलते हैं। दूसरा है कि यह स्तंभन होता है और ये वृक्ष है, रसायन है और शक्तिवर्धक है। इसका प्रयोग कफ और पीतजन्य रोग में बहुत लाभप्रद होता है। अगर मात्रा और डोजेज की बात करें तो मात्रा डोजेज का निर्धारण शरीर की अवस्था और रोग की अवस्था के अनुसार करना चाहिए। फिर भी एक स्टैंडर्ड डोज की बात करें तो 125 mg से 250 mg milligram तक होनी चाहिए, अर्थात एक रत्ती से दो रत्ती तक आप इसको टीडीएस या बीडी डोज में भिन्न भिन्न अनुपान के साथ दे सकते हैं। मधु के साथ दे सकते हैं, घी के साथ, मलाई के साथ, मिश्री के साथ, रोग के अनुसार आप इसको अनुपान अलग अलग कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं रक्त अल्पता अर्थात एनीमिया के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो हमारा यकृत है और पील्हा है वो रक्तवाह स्रोतस का मूल स्थान है। तो आप लीवर की चिकित्सा करिए, जैसे आप आरोग्यवर्धिनी बटी दीजिए। उसमें आसव रिष्ट में आप प्रयोग कर सकते हैं, कुमारी आसव, द्राक्षासव, पुनर्नवासव, ये सब का प्रयोग करना है। और साथ में आप इसको जो मैं एक योग बता रहा हूँ, जो यूज करता हूँ, उसका आप प्रयोग करके देखिए। उसमें हम स्वर्णमाक्षिक भस्म 125 मिलीग्राम लेते हैं, काशीस भस्म 60 मिलीग्राम लेते हैं और माणिक्य भस्म 60 मिलीग्राम लेते हैं, लघु मालिनी वसंत 125 मिलीग्राम, ये एक पूरी हो गया। ऐसा आप टीडीएस या बीडी डोज में दे सकते हैं और इसको हनी के साथ देना है। साथ में जो मैंने दवा बताया है वो दवा दीजिए। अगर आप इसमें रक्त पाचक और रस पाचक भी देते हैं तो मैं पूर्णतः विश्वास के साथ कहता हूं कि 15 दिन से लेकर के एक महीने में आदमी का स्वास्थ्य अच्छा हो जाता है, हीमोग्लोबिन अच्छे लेवल में। क्षय रोग में बात करेंगे तो यह बहुत ही अच्छा प्रभाव है इसका। क्षय रोग चाहे अनुलोम हो या प्रतिलोम हो। अनुलोम क्षय का मतलब हुआ और प्रतिलोम क्षय का क्या मतलब होता है ये पहले मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। अनुलोम क्षय का मतलब हुआ जैसे अगर अच्छा आहार रस नहीं बन रहा है तो उससे अच्छा रक्त नहीं बनेगा, रक्त नहीं बनेगा तो मांस अच्छे क्वालिटी का नहीं बनेगा। मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र जो उत्तरोत्तर धातुएं हैं वो जो पर्याप्त मात्रा में बनना चाहिए, जो उसकी क्वालिटी होनी चाहिए वो नहीं होता है। तो ये जो है अनुलोम क्षय बोलते हैं। और प्रतिलोम क्षय का मतलब हुआ, ये खास करके देखा गया है 20 से 40 साल के एज में होता है और खास करके जैसे अधिक मात्रा में अगर वीर्य का क्षय होता है तो वीर्य के अधिक मात्रा में क्षय होने से आपका जो अस्थि मज्जा धातु है वो कमजोर हो जाता है। फिर आपको मतलब नीचे से लेकर के ऊपर तक की जो धातुएं हैं वो धीरे धीरे क्षय होने लगता है, उसमें कमजोरी आ जाती है, तो इसको प्रतिलोम क्षय बोलते हैं। ऐसे भी बहुत सारे पेशेंट मिलते हैं। इसमें स्वर्णमाक्षिक भस्म 125 मिलीग्राम लेना है, स्वर्ण बसंत मालती 125 मिलीग्राम लेना है और प्रवाल पिष्टी 250 मिलीग्राम लेना है और इसको च्यवनप्राश अवलेह के साथ दीजिए, सुबह शाम देना है और ऊपर से सुखोष्ण दूध पिलाना है। आप इसका मेडिकल रिजल्ट देखते हैं। और एक और चीज मैं बताना चाहता हूँ, अगर लंबे समय से है वो अगर धातुगत हो गया है तो शरीर में बहुत कमजोरी हो गई है, उसको अगर दूर करना है तो जिसे जीर्ण ज्वर कहते हैं, धातुगत ज्वर को दूर करने के लिए, उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करता है। इसमें आपको स्वर्णमाक्षिक भस्म 125 मिलीग्राम लेना है, स्वर्ण मालती बसंत 125 मिलीग्राम लेना है और सीतोपलादी चूर्ण लगभग एक से डेढ़ ग्राम मिलाना है और इसको शहद के साथ दीजिए। देखिए कि जो आदमी बोलता है बहुत कमजोर हो गया है, सांस फूल रहा है, उसको हीमोग्लोबिन कम हो गया है, आप ऐसे में देंगे ना तो बहुत जल्दी हीमोग्लोबिन भी बढ़ता है और उसका अंदर का जो कमजोरी है, जो फिजिकल डिबिलिटी हो गई है, वो दूर। अब हम बात करते हैं रक्तार्श में, अर्थात ब्लीडिंग पाइल्स है। ब्लीडिंग पाइल्स के लिए तो बहुत ही बढ़िया काम करता है। स्वर्णमाक्षिक 250 मिलीग्राम ले लीजिए और आप 125 मिलीग्राम प्रवाल पिष्टी ले लीजिए और इसको केला में डाल करके दीजिए। होगा कि एक दो खुराक में ही रक्त बहना बंद हो जाता है। एस्प्लीनोमेगैली या हेपिटोमेगैली है, लीवर बढ़ गया हो या स्प्लीन आपका बढ़ा हुआ हो, शंख भस्म 250 मिलीग्राम लेना है, स्वर्णमाक्षिक भस्म 125 मिलीग्राम लेना है, मूली छार 250 मिलीग्राम लेना है, ताम्र भस्म 60 मिलीग्राम लेना है और तुलसी पत्र के स्वरस के देखिए विद इन वन वीक आप देखेंगे कि रिजल्ट बहुत ही अच्छा आ जाता है। और यह आजमाया हुआ नुस्खा है, आप लोग जरूर इसको यूज करके देखिए। और खाना खाने के बाद कुमारी आसव और रोहित का अरिष्ट खाना खाने के बाद आपको दोनों को मिक्स करके और 40-40 एम एल बी डी या टी डी एस डोज में देखिए, विद इन सेवन डेज में आप देखेंगे कि बेटर फील करने लगता है पेशेंट। चिकन पॉक्स या स्मॉल पॉक्स की बात करें तो इसमें भी इसका प्रयोग बहुत अच्छा है। अगर किसी को चिकन पॉक्स हो जाता है तो अब ऊपर से अभ्यंग करने के लिए आप सदधौत घृत लगाइए, तो उससे जो शरीर में जलन हो रहा है, बर्निंग जो हो रही है या दर्द है, उसमें बहुत आराम मिलता है। अंदर इंटेक करने के लिए 125 मिलीग्राम स्वर्णमाक्षिक भस्म ले लीजिए, 60 मिलीग्राम आप प्रवाल पिष्टी ले लीजिए और 60 मिलीग्राम आपको मोती पिष्टी लेना है। ये सबको मिक्स करके और गुलगंद के साथ आप दीजिए या फिर आंवला के मुरब्बा के साथ, तो पेशेंट का जो बर्निंग सेंसेशन हो रहा है, जो जलन हो रहा है, दाह हो रहा है, उसमें बहुत ही अच्छा आराम मिलता है। खुजली में भी ये आराम देता है। महिलाओं को होने वाली रक्त प्रदर, जिसको हम हेमोरेजिया बोलते हैं, इसमें स्वर्णमाक्षिक भस्म 125 मिलीग्राम लेना है, नाग केसर का चूर्ण 2 ग्राम लेना है, प्रवाल पिष्टी 125 मिलीग्राम लेना है और स्फटिक भस्म, स्फटिक भस्म 60 मिलीग्राम लेना है और मक्खन के साथ आप मिला करके दीजिए। आप देखेंगे एक दो डोज में ही ब्लीडिंग अरेस्ट हो जाता है। और खाना खाने के बाद कुटजारिष्ट जरूर दीजिए, 40 से 50 मिलीग्राम, 40-50 मिलीग्राम कुटजारिष्ट और उसमें पानी मिला करके दीजिए। जो हेवी ब्लीडिंग है वो डेफिनेटली आपको अरेस्ट हो जाएगा। बाद में आप यूएसजी करा करके फाइंड आउट करिए कि कारण क्या है, क्यों हेवी ब्लीडिंग हो रही है, लेकिन तत्काल जो ब्लड को हमको अरेस्ट करना है उसमें आप इसका प्रयोग करके देखिए, डेफिनेटली आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलने वाला है। इंसोनेमिया, अनिंद्रा की बहुत बड़ी समस्या हो गई है। अधिकांशतः लोग आते हैं, बोलते हैं कि रात को नींद ही नहीं आती है, बेड पर दो दो घंटे ढाई ढाई घंटे तक हो जाता है, उनको नींद नहीं आती है। तो इंसोनेमिया में भी स्वर्णमाक्षिक भस्म बहुत अच्छा काम करता है। आपको स्वर्णमाक्षिक भस्म 125 मिलीग्राम लेना है, आ, उसमें अश्वगंधा का चूर्ण 1 ग्राम मिलाना है और जटा मानसी का चूर्ण एक ग्राम मिलाना है, प्रवाल पिष्टी 125 मिलीग्राम मिलाना है। ये सभी को मिला करके हनी के साथ लेना है। ऊपर से आपको सुखोष्ण दूध देना है और खाना खाने कसाय आता है और अश्वगंधा का रिस्ट, ये दोनों को मिला करके दीजिए। आप देखेंगे कि विद इन वन वीक में पेशेंट बोलेगा कि अब तो मुझे बहुत अच्छी नींद आती है। बहुत ही प्रभावशाली है ये, मानस रोग पे भी और पित्त का शमन करता है, बहुत ही अच्छा काम करता है। और वैसे पेशेंट को आप नस्य जरूर बोलिए लेने के लिए। कुछ भी नहीं है तो घर में अगर गाय का घी है तो शुद्ध घी का भी अगर नस्य लेता है तो इंसोनेमिया में बहुत ही प्रभावशाली है। नेत्र रोग में भी इसका हम प्रयोग करते हैं। नेत्र में अगर जलन हो रहा है, बर्निंग सेंसेशन हो रहा है, आंख अगर लाल हो गया है तो आप वैसे में आप यूज करिए, बहुत ही जल्दी आपको आराम मिलेगा। 125 मिलीग्राम स्वर्णमाक्षिक भस्म ले लीजिए और सप्तामृत लौह एक ग्राम की मात्रा में ले लीजिए और प्रवाल पिष्टी मिला लीजिए 125 मिलीग्राम और मक्खन मिश्री के साथ मिलाकर देखिए। और खाना खाने के बाद वास्कादि कसाय आता है, अगर वास्कादि कसाय भी देते हैं तो बहुत जल्दी आराम मिलता है। अम्ल पित्त की सभी अवस्था में स्वर्णमाक्षिक भस्म बहुत ही प्रभावशाली है। ऐसे अम्ल पित्त की तो बहुत सारी दवाइयां हैं, लेकिन एक योग जो मैं बता रहा हूं उसको भी आप अपने प्रैक्टिस में यूज करिए, डेफिनेटली आपको अच्छा रिजल्ट इसमें मिलने वाला है। स्वर्णमाक्षिक भस्म लेना है 125 मिलीग्राम, प्रवाल पिष्टी भी 125 मिलीग्राम लेना है और बस सिंपल दो ही चीज लेना है। उसको गुलकंद में या मुरब्बा के साथ भी दे सकते हैं, इसको दीजिए। आप देखेंगे कि एक दो खुराक लेने के बाद भी जो बर्निंग सेंसेशन हो रहा है, अम्ल की कोई भी कारण, अम्ल की अगर द्रव्यता गुना बढ़ा हुआ है, उसकी उष्णता बढ़ा हुआ है, तीक्ष्णता बढ़ा हुआ है, सारता बढ़ा हुआ है, सभी कंडीशन में यह योग मैंने देखा है कि बहुत ही प्रभावशाली है, तो आप इसको यूज करें। मूत्रकृच्छ में मतलब कि पेशाब करने तो जा रहे हैं, लग रहा है कि पेशाब होना चाहिए लेकिन पेशाब हो नहीं रहा है, पेशाब में जलन हो रहा है और खास करके गर्मी के मौसम में ऐसे ज्यादा देखने को मिलता है, तो ऐसे में आप ये छाड़ लीजिए 250 मिलीग्राम, स्वर्णमाक्षिक भस्म 125 मिलीग्राम का चूर्ण है तो वो उसमें 2 ग्राम मिला दीजिए और साधारण जल के साथ लीजिए। एक दो खुराक में ही आपको ये जो बर्निंग सेंसेशन हो रहा है, पेशाब खुल करके नहीं आ रहा है, वो सभी इससे ठीक हो जाता है। सुर में बहुत ही अच्छा काम करता है। स्वर्णमाक्षिक भस्म 125 मिलीग्राम लेना है, प्रवाल पिष्टी 125 मिलीग्राम लेना है और मुक्ता सुक्ति 125 मिलीग्राम लेना है, मक्खन या मिश्री के साथ आपको देना है। महासुगंधित तेल आता है, अगर नाक में नस्य के रूप में दो दो चार चार बूंद अगर लेते हैं तो इमीडिएट आराम मिल जाता है। कोई भी आपको पेन किलर और बाम लगाने की जरूरत नहीं होगी। और यह अगर रेगुलर लेते हैं तो आपको लगेगा कि धूप में जाने से भी जो आपको जलन शरीर में लगता है और हेडेक हो जाता है वह नहीं होगा। गर्मी में अगर 15 दिन 20 दिन अगर इस योग को ले सकते हैं।
अगर आप एक प्रैक्टिशनर है तो आप भी बहुत तरह से आपने यूज किया होगा, आपका भी कोई स्वानुभव है तो शेयर कीजिए। और इसके बारे में और भी कुछ अगर आप जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको कमेंट के माध्यम से जवाब देने का।